स्टुडेंट आज हम लोग शुरू करने वाला है नायरेशन का लेक्शर 2 जेसे में हम चर्चा करेंगे चेंज अफ तेंज पिछले लेक्शर में चर्चा किया था चेंज अफ कोशन अब चेंज अफ तेंज अफ तेंज जेनल रूल का चेंज अफ तेंज रूल एक एला रूल लेक्शर लिखेंगे कि वैंड रिपोर्टिंग वर इसको आप आरवन कहते हैं इस इन प्रेजेंट और फुचर एंड थेंग रिपोर्टिंग इच एंड मतलब प्रेजिंग पास्ट और फुचर तो क्या हो जायका नो चेंग आप तेंग तेंग टेंग टेंग इंडारेक्ट में इसके कोई टेंग के चेंग नहीं होते हैं एक लांपर हम लेके लेंगे टेंग शी सेज आई वेंट टू मार्केट अब हम लग्रहे कि यह जो रिपोटिंग वाव है रिपोटिंग वाव किस कीज़ में है प्रेजेंट में है ठीक है और रिपोटेट स्पीज पास्ट में है अगर यह प्रेजेंट में रहे और यह किसी भी टेंजमेंट है, तो इसके टेंजमें पूर परिवर्टन नहीं होगा, हाँ, क्या-क्या चेंजेज होंगे, ये चीज हम लिख लेंगे, नोट कर लेंगे, पहले आप ये नोट कर लेंगे, सबसे फ़हले, इसके लिख लेंगे, यानि दोनों क्लोज को जोडने के लिए, रिपोर्टिंग और और रिपोर्टेट स्पीज को जोडने के लिए, हम दैट का अपरियोग करते हैं, उसके बाद, इनवर्टेड, कॉमाज और रिपोर्ट, हाँ, एक सीज के भियान रखना है कि जो चेज़प परसन है, वो सब में सेम चलते रहेगा, रूल जोड़ते जाएंगे, नहीं रूलाएंगे और नहीं रूल, इसमें जोड़ते भी जाएंगे, पिछले डालेंगे, तो अब इसको हम बनाएंगे, क्यासे बनाएंगे, बहुत सिंपल है, सिज़ा दिखेंगे, शीखेंगे, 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 तू मार्टेट, दूसरा एक्याप्पल, विसेज, आई एम अ प्लेयर, तो क्या है जाएगा, सीदे, कुछ और नोट में लिख लेंगे, कि अगर शेज टू या सेट टू हूँ, तो इंडारेक्ट में, पिल्स या टूल हूँ जाएगा, और कोई ऑबजेक्ट मेंशन नहीं हूँ, रिपोर्टिंग वर्ब में, तो वहाँ मीज हुपा रहता है, इसके बाद यह सिंपल हो गया, दूसरा रूल हम लिखेंगे, इसमें 30 गूल आते हैं जर्रल में, कि रूल 2 क्या हूँ जाएगा, कि वर्टिंग कानव में जर्णिय हूँ जेंग से पस्ते हैं, and reported speech is present या फिल्चर, it is changed into corresponding यानि कि अगर एक लिख लेंगे, he said, I am a player, हम देखना है कि रिपोर्टिंग वर जोड़ा हो, पास्ट में है, और reported speech किसमें है, simple present में है, तो इसका नियम क्या कहता है, कि corresponding past में change हो जाएगा, यानि कि तिन सिर्फ बदलेगा, ब्रांच नहीं बदलेगा, जैसे direct, अगर direct या reported speech, इन नारिक में क्या हो जाएगा, अगर simple present है, तो यह simple ही रहेगा, सिर्फ present का past हो जाएगा, corresponding past का यह मतलब होता है, कि tense change हो जाता है, branch change नहीं होता है, और अगर present continuous है, continuous है, तो past continuous हो जाएगा, देख रहेगा, same branch रहे रहा है, continuous का continuous हो जाएगा, present का past हो जाएगा, और present perfect है, तो सिर्फे past perfect हो जाएगा, ठीक, और present perfect continuous हो जाएगा, तो किस में चला जाएगा, past perfect continuous में चला जाएगा, यह दूसरा रिम सिर्फ यह ही है, अब इसको हम बनाएगे, he say, I am a player, तो क्या बजाएगा, he told भी लिख सकते हैं, और set को सेट ही रहे जाएगा, तो कि इंस में mention नहीं है, object, तो he told that, अब यह reported speech simple present में है, यह present में सिर्फ है, तो सिर्फ पास में चला जाएगा, तो क्या बजाएगा, he was a player, दूसरा एगापन हम लेख लेएगे, इसको अप लिख लेएगे, दूसरा एगापन में क्या होगा, John said to roaming, she has done well, अब हम देख रहे हैं कि, John जो है वो past में है, तो John told roaming that, अब यह 3% सिर्फ लेजेगा, she has के जाएगा, has के जाएगा चुकि यह present perfect है, तो past perfect में जाएगा, she had done well, इस तरह से यह बहुत ही simple है, आसाल है, और general rule का हम आखरी जो नियम है, उसकी चर्चा करेंगे, कि रूल scholar, सिर्फ डिवर में संगा, तर भी इस रहते हां और कहोंआग हुआग प्जिToी करेंैं। लिए, इस प्जिपच्पी को और कि पंधिन सुग टृट सुग्जत रस्पेक्टिव ले, यानि कि अगर डायरेक्ट का रिपोटेट स्पीच, क्या रहे, सिंपल, पास्ट रहे, तो इन डायरेक्ट में चला जाएगा, पास्ट परफेक्ट में, और अगर क्या स्पीच, क्या है तो चला जाएगा पास्ट परफेक्ट क्युंति नीवस चला जाएगा, और पास्ट पर्फेक्ट, पास्ट पर्फेक्ट ही रहेगा, पास्ट पर्फेक्ट, पास्ट पर्फेक्ट रहे जाएगा, पास्ट पर्फेक्ट कुंटिनिवर्स, पास्ट पर्फेक्ट कुंटिनिवर्स ही रहे जाएगा, मतलब जो परिवत्वन होता है अगर रिपोटेट स्पीछ पास में रहे तो सिंपल पास रहेगा तो सिंपल पर्फेक्ट और पास पर्फेक्ट और बाग की दोनों सेम रहता है यह थर्ड रोल का आखरी यह नियम है इसको आप ध्याल में रखेंगे एक इग्जाम्पल हम जसे रोजी रोजी में बें प्युश्यों से थीजामपन प्योजी बें टो और बाग की लेंगे एक आई लोजी शेड मैं प्यूंत टूम दे कीखलों से पेना यह यह जयाग start तो यह हो जाएगा, अब यह simple past पास्ट में चला जाएगा, यह हमारा अगिम कहरा है, यह हमारा आज का जो जो जेनरल रूल है, समाब चुगा, आप इसको ध्याल से पढ़ लेंगे, और लिख जाएगा, भी लेंगे, हम तीशरे lecture में चर्चा करेंगे, question कैसे change होते हैं, जो indirect speech है, wh question, yes no question कैसे change होते हैं, उसको आप जरूर देखें, धन्दे बाद, keep on watching and subscribing.